Hey guys, this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करूंगा Indian Police Force Series का। Indian Police Force Series आपको मिलेगी Amazon Prime पर हिंदी ऑडियो में, जिसमें है सात एपिसोड्स और इन जिनका रन टाइम है thirty to fifty minutes each और सीरीज का जॉनरा है एक्शन थ्रिलर। तो इस शो की कहानी शुरू होती है दिल्ली में, जहां पर छह जगहों पर बॉम्ब्स प्लांटेड है और दिल्ली पुलिस इन आतंकवादियों को पकड़ने में लगी हुई है। फिर ये लोग ये वाला कांड करके जयपुर में धमाके करते हैं, फिर वहां से निकलकर गोवा में पहुंचते हैं और फिर वहां से ढाका चले जाते हैं और फिर एंड तक भी दिल्ली पुलिस इनको पकड़ ही रही है। और अगर तुम्हें अभी भी ये जानना है कि एंड में दिल्ली पुलिस इनको पकड़ लेती है तो हाँ, वो पकड़ लेती है। और ये जानने के लिए ये वीडियो ही देख लो, इस शो में घुसने की कोई जरूरत नहीं है। और ये एक स्पॉइलर वीडियो होने वाला है क्योंकि ये शो देख के जो मेरे सर में दर्द हुआ है उसके बाद मैंने सोचा कि थोड़ा सा सर दर्द मुझे तुम्हें भी देना चाहिए। मैं अकेला ही क्यों डिस्प्रिन की गोलियां खा के मरूं भाई। तो कहानी में देखो कुछ भी चल रहा है और कुछ भी होते हुए जा रहा है। ये पहले एपिसोड में एक बॉम्ब इनको कार में मिलता है जो कि इन्फ्यूज्ड है गियर बॉक्स और स्टीयरिंग से। इसका मतलब इसको किसी भी हालत में मूव नहीं किया जा सकता। तो sidharth malhotra जाता है, एक आर्मर्ड कार लाता है और धक्का मारते हुए इसे बगल वाले गोडाउन तक लेकर जाता है जहां पर बायोकेमिकल वेस्ट है, वहां उसे फेंक आता है और फिर बॉम्ब धमाका हो जाता है। फिर इसके अगले सीन में इन दो बच्चों को लाइव टिकिंग टाइम बॉम्ब मिलता है और फिर ये एक बच्चा उसे हाथ में उठा लेता है। तो दूसरा वाला बोलता है कि इसे नीचे रख दे, तो ये बच्चा कहता है कि अगर मैं इसे नीचे रख दूंगा तो फिर ये फट जाएगा। आई I mean mean, इसको कैसे पता है कि इसको नीचे रखने से ये फट जाएगा? और फिर उसके बाद vivekoberoi चमत्कारी तरीके से इस बॉम्ब को डिफ्यूज करवा लेता है। फिर उसके बाद ये सब लोग होते तो हैं स्पेशल फोर्स में, बट जब शूट आउट होना होता है तो ना तो किसी के पास हेलमेट है, ना तो किसी के पास बुलेट प्रूफ वेस्ट है, और इनके हाथ में ये के एन फोर्टी फोर गन कहां से आ गई? और चलो एक बार को गन भी छोड़ दो, उसके बाद के गन टैक्टिक्स कतई बवासीर दिखाए इस शो में। और इस पूरे शो में सिर्फ एक ही सीन मिलेगा आपको जिसमें कोई एक्टर गन रीलोड करता हुआ एक्चुअली दिखाई दिया है, और वो है हॉस्पिटल वाला सीन जो कि है बिल्कुल लास्ट में। बस इस एक ही सीन में गन रीलोड हुई है, बाकी कोई सीन में गन रीलोड वाले सीन नहीं है। इसके बाद ये लोग गोवा में एक ड्रग लॉर्ड को पकड़ने जाते हैं और पूरी गोवा पुलिस फोर्स वहां पर होती है, बट इन्हें दिखाना था दिल्ली पुलिस का जलवा। तो फिर अंदर कौन लोग जाते हैं? अंदर ये तीन ही लोग जाते हैं और फिर सामने खड़े हुए चालीस पचास बंदों को ये मार मूर के बाहर आ भी जाते हैं। और बाहर गोवा पुलिस क्या कर रही है सर, वो तो बाहर खड़े होकर बीड़ी फूक रही है। फिर इसके बाद ये स्पेशल फोर्सेस वाले जाते हैं होम मिनिस्ट्री और कहते हैं कि ढाका जाना पड़ेगा उस टेररिस्ट को पकड़ने के लिए और उसके लिए करना पड़ेगा एक कोवर्ट ऑपरेशन। अब इसके बाद ना ये पढ़ो, कोवर्ट का मतलब, इसका मतलब ये होता है। इसके बाद ये लोग ढाका रेलवे स्टेशन जाके गोलीबारी करना शुरू कर देते हैं। I was like अबे ये कोवर्ट ऑप होना था भाई, इतना तो जनता को बेवकूफ मत समझो तुम लोग। फिर ये लोग ढाका से बॉर्डर पार करते हैं और उस सीन में तो भाई मैं अपनी आंखों में एसिड डालने को भी तैयार हो चुका था कि यार सुबह सुबह ये क्या ही देखना पड़ रहा है मुझे। उसके बाद इस शो में लव स्टोरीज है। sidharth malhotra के कैरेक्टर की एक लव स्टोरी है जो कि शो में नहीं भी होती तो ये शो और ज्यादा अच्छा होता। फिर इस टेररिस्ट की भी एक गर्लफ्रेंड है और उसकी भी एक लव स्टोरी दिखाई है, कुछ भी चल रहा है मतलब। तो बस यही है मेजर स्पॉयलर्स में तो। इसके बाद एक्टिंग वाले डिपार्टमेंट में मेजर स्क्रीन टाइम इन तीन लोगों का रहा है, sidharth malhotra, shilpa shetty और vivekoberoi का। और इन तीनों ने जो हगा है अपनी एक्टिंग में भाई। चलो विवेक और शिल्पा का तो समझ में आता है कि ये लोग तो है ही घटिया एक्टर्स, इनका एक्टिंग से उतना ही वास्ता है जितना कि मेरे दादाजी का प्ले स्टेशन 5 से है। बट sidharth malhotra की एक्टिंग इतनी वाहियात, ये भले ही सूट कर रहे होंगे अपने लुक में, बट ये जब भी इनके मुंह से डायलॉग्स निकले that was total nonsense, pure bullshit. But इनसे भी खराब काम किया है मयंक टंडन ने। ये ओरिजिनली rohit shetty की हर मूवी में असिस्टेंट डायरेक्टर रहे और इसी को उठा के विलन बना दिया है। And this guy is utter bullshit, he is utterly disgusting. यार इससे बेटर तो ना वो टिकटॉक वाला जो जोकर हुआ करता था उससे उठा के विलन बना लेते ये लोग, वो ज्यादा बेटर तरीके से टेररिस्ट बन जाता भाई। और ये मैं एग्जैजरेट नहीं कर रहा हूं, मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं। फिर इसके बाद की कास्ट एक्सटेंडेड है, जो कि शो में नहीं भी होते तो ये शो बहुत ज्यादा बेटर लगता। मतलब इस शो की एक्सटेंडेड कास्ट को पूरे तरीके से निकाल दो और फिर इस शो को देखो, फिर ये शो बनती डेढ़ घंटे की थ्रिलर एक्शन मूवी जिसको देखने में थोड़ा सा मजा भी आता। उसके बाद इस शो में है ये वाला आदमी, यहाँ पे लिखा हुआ है research by S Hussain Zaidi. तो मैं जानना चाहूंगा कि भाई तुमने ऐसा क्या रिसर्च किया, मतलब एक कोवर्ट शब्द का तो मतलब तुमसे गूगल हुआ नहीं, ये करेंगे रिसर्च, बताओ। इसके बाद डायलॉग्स ऐसे हैं कि मतलब टिकटॉक वालों को भी प्राउड फील हो जाएगा कि यार वो ज्यादा बेटर डायलॉग्स बोल लेते हैं म्यूजिक शुरू होने से पहले या फिर कहीं कहीं बीच बीच में। उसके बाद सिनेमेटोग्राफी वही सिंगम सिम्बा सूर्यवंशी वाली, सेम वही एक्स्ट्रा येलो, सेम वही एक्स्ट्रा ग्रीन कलर। फिर बैकग्राउंड साउंड में बस ये एक ही ट्यून को बार बार घसीटा इन लोगों ने, किसी ने भी घूसा मार दिया तो ये वाली ट्यून, किसी ने लात पेल दी तो ये वाली ट्यून। और फिर इस शो में गाने हैं और वो क्यों है ये भगवान भी नहीं जानता भाई। प्रोडक्शन डिजाइन में आधे से ज्यादा इन लोगों ने ग्रीन स्क्रीन यूज किया है और इतना घटिया वीएफएक्स है, मतलब ऐसा लग रहा था कि इसको एमएस वर्ड में एडिट किया हो, एमएस पेंट भी नहीं, मैं एमएस वर्ड कह रहा हूं। एंड फाइनली डायरेक्टर हैं rohit shetty और इनके पास मौका था कि ये एक बहुत अच्छा यूनिवर्स एस्टैब्लिश कर सकते थे, बट उसकी बजाय इन्होंने चूज किया कि ये वही शिटी चीज बनाएंगे जो ये पिछले 10 साल से बनाते हुए आ रहे हैं और फिर उस चीज को डिवाइड बाय 7 करके वेब सीरीज की थाली में डाल के इंडियन जनता को ये परोस देंगे। और इन कंक्लूजन ये एक सरदर्द शो है। और वैसे मेरी मानो तो स्किप करके आगे बढ़ जाओ, कुछ और देख लो, बट अगर आप लोग फिर भी देखने बैठते हो तो गालियां हैं, सेक्स सीन्स और न्यूड सीन्स नहीं है। और ये है मेरी साइड से इस मूवी की रेटिंग। बट आज मैं आपसे भी जानना चाहूंगा कि अगर आपने ये शो देखा तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। अपने एक्सपीरियंसेस कमेंट्स में लिखकर मुझे जरूर बताना। और ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो please don't forget like and subscribe. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome, bye bye.